किसी भी एग्जाम को क्लियर करने के लिए सबसे बेस्ट स्ट्रेटेजी क्या हो सकती है? आप कभी भी किसी एग्जाम को देने जाते हो ना, तो सबसे पहले दिमाग में आता है कि उसका लेवल क्या है, उसका पैटर्न क्या है। और इस चीज को समझने के लिए उस एग्जाम के previous year Question को लगाने से बढ़िया और कोई बात हो ही नहीं सकती है। अगर आप किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और आप उसके previous year questions को नहीं लगा पा रहे हो, इसका मतलब साफ बात है कि आप उस एग्जाम को क्लियर नहीं कर पाओगे। ये, ये बहुत पुरानी कहावत है, हर टीचर यही कहता है कि अगर आप किसी एग्जाम को देने जा रहे हो और आपको ये पता करना है कि आप सही डायरेक्शन में उस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, आपकी गाड़ी सही दिशा में जा रही है कि नहीं जा रही है, इसके लिए आप टू टाइम, आपको टाइम टू टाइम उस एग्जाम के previous year Question को सॉल्व करके देखते रहना चाहिए। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आप आईआईटी जेईई की तैयारी कर रहे हो तो आईआईटी जेईई की प्रिपरेशन को जांचने के लिए, अपनी प्रिपरेशन लेवल को समझने के लिए आपको PYQ सॉल्व करने चाहिए। जब आप PYQ सॉल्व करते हो और आपसे क्वेश्चन बनते हैं तब कहीं जाके कॉन्फिडेंस आता है और आपको भी लगता है कि हाँ भैया, हमारा जो, हमारी जो गाड़ी है, हमारी जो प्रिपरेशन की स्ट्रेटेजी है सही डायरेक्शन, सही डायरेक्शन में, राइट डायरेक्शन में चल रही है। और अगर आपसे PYQ नहीं बनती है तो फिर वहां पे सोचने वाली बात हो जाती है कि कहां कमी है जो आपसे previous year questions नहीं बन रहा है, क्योंकि नेक्स्ट ईयर जो क्वेश्चन आएगा वो वैसा ही आएगा जो लास्ट ईयर क्वेश्चंस आए हैं या उससे पहले क्वेश्चंस आए हैं, कुछ अलग लेवल नहीं रहने वाला है। हर बार थोड़ा कभी इधर कभी उधर होता है, बहुत ज्यादा का डिफरेंस नहीं आता है। तो इसी के लिए एक्चुअली जो लोग भी AMU BTech की तैयारी कर रहे हैं उनकी प्रिपरेशन में बहुत बड़ी एक दिक्कत ये आती है कि वो पूरी साल, मतलब छह महीना आठ महीना एएमयू के लिए पढ़ रहे हैं या जेईई के लिए पढ़ रहे हैं और एएमयू में बैठ रहे हैं, लेकिन उन्हें पता ही नहीं होता है कि एएमयू का लेवल क्या होगा और ना ही एएमयू की previous year Question paper मिलते हैं। जो मार्केट में अवेलेबल है वो ईयर वाइज अवेलेबल हैं। और बच्चा क्या सोचता है कि पहले पूरे चैप्टर को पढ़ लो, जब पूरा चैप्टर प-, जब पू-, पहले पूरे सिलेबस को पढ़ लो और जब पूरा सिलेबस पढ़ लो तो फिर, अ, year wise previous year questions लगाओ। लेकिन भैया तब तक हो चुकी होती है बहुत लेट। मान लो तुम पहले पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लिए और ईयर वाइज तुम लगाने पहुंचे और नहीं लग रहा है, तो फिर वहां क्या होगा, तुम डीमोटिवेट हो जाओगे, डिप्रेशन में आ जाओगे और तुम्हें कभी नहीं पता चलेगा कि तुम जिस, अ, स्ट्रे-, अ, प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी को फॉलो कर रहे हो सही है या नहीं है, या फिर तुम उस लेवल की पढ़ाई भी कर रहे हो या नहीं। इसके लिए मैं हमेशा रिकमेंड करता हूं कि आप जिस चैप्टर को पढ़ें उस चैप्टर के प्रीवियस ईयर को सॉल्व कर लें, ताकि आपको एक अंदाजा मिल जाए कि आप सही ढंग से पढ़ाई कर रहे हैं। आपके जो भी मास्टर पढ़ा रहे हैं कोचिंग में या फिर आप जहां से भी पढ़ रहे हैं, वो लोग सही पढ़ा रहे हैं। अगर PYQ नहीं लग रहा है तो आपको जो भी पढ़ा रहा है वो पढ़ाई किसी काम की नहीं है। और अगर आप PYQ लग रहा है तो एक नौजवान ही क्यों ना पढ़ा रहा हो, वो पढ़ाई बहुत काम की है। तो PYQ से ही डिसाइड होता है कि आपकी जो प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी है सही डायरेक्शन में जा भी रही है या नहीं। तो जो लोग अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से बीटेक करना चाहते हैं उनसे मैं यही कहूंगा कि आप चैप्टर वाइज PYQ को बाई करें। आप, आप चैप्टर वाइज PYQ को क्या करिए, बाई करिए। आप ईयर वाइज बाई करिएगा, बिल्कुल बाई करिएगा, लेकिन कम से कम आप ये बाई तब करिएगा जब आप पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लें। आपको लगे कि हाँ अब हम पूरा का पूरा मॉक टेस्ट पांच सात साल का दस साल का हम दे सकते हैं, हमारा पूरा सिलेबस कंप्लीट है। लेकिन जब तक सिलेबस कंप्लीट ना हो आप इसे कर भी नहीं पाएंगे, खरीद लेंगे तो भी। तो मैं तो आपको यही रिकमेंड करूंगा कि चैप्टर वाइज बाय करिए, क्योंकि बच्चे हमसे बहुत पूछते हैं भैया AMU BTech की तैयारी कैसे करूं, आप मुझे बताओ। तो मैं भाई कह रहा हूं, अगर आप आईआईटी जेईई की तैयारी कर रहे हो, आप जिस, जिस भी एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हो, या फिर आप कहीं से AMU BTech के लिए प्रॉपर ट्यूशन ले रहे हो, तो आप वहां से लो, लेकिन आप PYQs को अपडेट, PYQs के साथ सॉल्व करते रहो। जैसे आपके मास्टर ने काइनेमेटिक्स पढ़ा दिया, आपके मास्टर ने कैलकुलस पढ़ा दिया, तो कैलकुलस के previous year question को सॉल्व करके देखो आप कि आपसे सॉल्व हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर नहीं सॉल्व हो रहा है तो मास्टर से बोलो भाई साहब हमसे सॉल्व नहीं हो रहा है, कराओ सॉल्व। क्योंकि जब तक हम PYQ नहीं सॉल्व कर पाएंगे, हम कैसे मान लें कि हम कल बीटेक AMU BTech के एग्जाम को क्लियर करेंगे। तो अगर आप चाहते हो कि AMU BTech के एग्जाम के लिए आप सही डायरेक्शन में प्रिपरेशन करो, तो आपका एक ही दिशा सूचक यंत्र है, वो है previous year question paper. और पूरे, पूरे कंप्लीट सिलेबस का आप एक साथ करा नहीं सक-, कर नहीं सकते, तो आप चैप्टर वाइज बाय करो। अब बच्चों का सवाल होगा, भैया चैप-, क्या बेवकूफ बना रहे हो, चैप्टर वाइज तो पूरे मार्केट में ही नहीं आता है, मार्केट में तो सिर्फ ईयर वाइज मिलता है, पूरे मार्केट में है, और वो भी सिर्फ ऑनलाइन मिलता है और नहीं तो अलीगढ़ में मिलता है, तो कैसे हम करें? कोई बात नहीं, इसका बीड़ा उठाया है एएमयू के बीटेक और एमटेक के छात्रों ने, और यहाँ के कुछ ऐसे स्टूडेंट्स जो यहाँ के इससे पढ़ के जा चुके हैं। हम लोगों ने मिलके क्या करा है, चैप्टर वाइज PYQ बनाना स्टार्ट कर दिया है। और साथ ही साथ मजे की बात यह है, आपको PYQ तो हम चैप्टर वाइज देंगे ही, उसके साथ साथ बहुत सारे चैप्टर्स के जो इंपॉर्टेंट चैप्टर हैं या मे बी लास्ट तक सारे चैप्टर्स के वीडियो सॉल्यूशन भी देंगे। तो मार्केट में जो भी बुक आती है काफी ज्यादा मेहनत करके हर ईयर का, अब तक के जितने लगभग दो हज़ार दो से 2002 से लेके 2020 तक के या 2021 तक के आई थिंक जितने पेपर्स हुए हैं एएमयू के 2002 से लेके 2021 तक के सारे के क्वेश्चंस को हमने अलग-अलग बैठ के छांटा है, उसके previous year questions को छांटा है, उसका सॉल्यूशन बनाया है, उसका साथ ही में हम ट्राई कर रहे हैं कि वीडियो सॉल्यूशन भी आपको प्रोवाइड करें। तो ये काम करेंगे हम, आप जहां से भी पढ़ रहे हो पढ़ो, लेकिन पढ़ने के साथ साथ हर चैप्टर कंप्लीट होने के बाद आप उसके पीवाईक्यू लगाओ, और जब पीवाईक्यू लगाओगे तो पीवाईक्यू लगाओ, जो नहीं हो रहा है पहले खुद से लगाओ, फिर ना लगे तब वीडियो सॉल्यूशन पर आओगे, चलो भैया अब देख लेते हैं कि इन लोगों की स्ट्रेटजी क्या है, किस तरीके से लोग सॉल्व करा रहे हैं, उससे भी बहुत सारी चीजें सीखने को मिलेंगी। तो ये जो हमारा चीज, ये जो हमारा चैप्टर वाइज है, ये आपके लिए बड़ी हेल्पफुल रहेगा। अगर आप इसे, आप इसे डाउनलोड करते हो तो that will be beneficial for you. Of course it's a paid, काफी मेहनत से इन बच्चों ने बनाया, आपके सीनियर्स ने बनाया है, बीटेक और एमटेक के स्टूडेंट्स ने या फिर पास आउट, अ, प्रोफेशनल टीचर्स ने, तो इस ऑफ कोर्स ये पेड है, लेकिन अभी प्री रजिस्ट्रेशन चल रहा है, तो अभी जो इसकी प्राइस है तुम यकीन नहीं मानोगे, two forty nine rupees, two forty nine rupees है अभी के लिए। जो लोग प्री रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं उनको सिर्फ दो सौ उनचास रुपए में वो चाहे तो आज से ही खरीद सकते हैं। जैसे क्योंकि अभी बनना ही स्टार्ट हुआ है, ऐड होता जा रहा है, डेली का डेली ऐड होता जा रहा है। मतलब पेपर्स फिजिक्स इसमें आपको मिलेगा पीसीएम, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स तीनों की पीवाईक्यू कंप्लीट, ठीक है। अभी डेली ऐड हो रहा है। अब जो बच्चा, अब, अब अगर आपको ये लग रहा है कि, आ, ये बहु-, ये बहुत महंगा है, तो गाइस ये पहली बात तो महंगा नहीं है, लेकिन इसकी प्राइस ऑफ कोर्स बढ़ेगी, क्योंकि हम इसमें सिर्फ और सिर्फ आपको पीवाईक्यू ही नहीं, वीडियो सॉल्यूशंस भी प्रोवाइड कर रहे हैं। कुछ वीडियो सॉल्यूशन हम लाइव भी करेंगे जैसे एग्जाम का डेट अनाउंस होगा, तो आपको YouTube पे हम एक आपको ग्रुप, आपका एक Telegram ग्रुप भी बनेगा जहां पे आपको अपडेट भी करता रहा जाएगा एएमयू के रिगार्डिंग। तो इस चीज को अगर आप लेते हो तो आपको एक अच्छा खासा गाइडेंस मिल जाएगा, पीवाईक्यूज वगैरह तो मिलेंगे ही, वीडियो सॉल्यूशन, और साथ में आपको एक हमारे एजुकेटर्स के साथ, हमारे फैकल्टी के साथ, अ, ग्रुप भी मिलेगा जिसमें आप चीजों को क्या कर सकते हो, अच्छे से, अ, डिस्कस भी कर सकते हो। तो हम आपको एक ये भी सपोर्ट देंगे, ठीक है। तो ये चीज आप हमारे वेबसाइट से नीचे Telegram लिंक से भी डाउनलोड कर सकते हो। अब मैं बात करता हूं उन बच्चों की जिनकी प्रिपरेशन अच्छी नहीं है। तो भाई देखो, हमारे और भी प्रोग्राम एएमयू के लिए चलते हैं। आपको भी पता है Aligarh Muslim university AMU BTech में सबसे बढ़िया ऑनलाइन में रिस्पांस रहा है, सबसे बढ़िया रिजल्ट रहा है तो हमारा रहा है। हमने तीन और छह महीने के कोर्स में fourteen rank, eighteen rank, forty five rank ऐसे करके रैंक दिया है, मतलब बहुत ही शानदार रैंक हमारे यहां से रहा है, ठीक है। तो अगर आपकी प्रिपरेशन अच्छी नहीं है, आपको लग रहा है कि आप नहीं आईआईटी, जेईई लेवल की प्रिपरेशन नहीं कर पा रहे हो, तो और आपको डायरेक्टली एएमयू की ही प्रिपरेशन करनी है, या फिर आपकी 75% नहीं है, आप आईआईटी के लिए एलिजिबल नहीं हो, आपको पर्सनल एएमयू की कोचिंग चाहिए, तो आप हमारे प्रोग्राम को ज्वाइन कर सकते हो। हमारा कंप्लीट प्रिपरेशन पैकेज जो आता है दैट इज छह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में आता है, जिसमें हम आपको सिक्स मंथ पढ़ाते हैं, डीपीपी, टेस्ट सीरीज सारा कुछ हम ही प्रोवाइड करते हैं। उसके अलावा अगर आप कहीं और से कोचिंग ले रहे हो, आप नहीं ले सकते हमारे कंप्लीट प्रिपरेशन को, तो आप हमारे गाइडेंस प्रोग्राम को ले सकते हो। तो ये जो गाइडेंस प्रोग्राम है इसमें आपको PYQ तो मिलेगा ही मिलेगा, ये जो चीज है चैप्टर वाइज PYQ और वीडियो सॉल्यूशन तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ में आपको और भी चीजें मिलेंगी, जैसे कि कुछ लाइव इंटरेक्शन क्लासेस मिलेंगी जो मोटिवेशनल क्लास होगा एएमयू के, के लिए बातचीत को लेकर, ठीक है। एएमयू के बारे में इंफॉर्मेशन और एएमयू की प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी जो है हम आपको लाइव क्लास में आके बताएंगे, कुछ लाइव क्लासेस होंगी, ठीक है। और उसके अलावा आपको आपका एक पर्सनल ग्रुप भी बनेगा जिसमें हाँ, आप टीचर के साथ एएमयू को लेकर एएमयू से लिए एएमयू, अ, से रिलेटेड चीजों को डिस्कस कर सकते हैं और काउंसलिंग से रिलेटेड हेल्प ले सकते हैं एएमयू के लिए, ठीक है। अब एक हमारा प्रोग्राम है, this program is 599, of course बहुत सस्ता प्रोग्राम है, मात्र 599 में, चूंकि प्री रजिस्ट्रेशन चल रहा है इसलिए है। अभी जैसे।